प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी शपत लेंगे उसके पहले इन सब के बीच क्या हुआ लेकिन जानना ये भी ज़रूरी है कि आखर चुनाव में क्या हुआ कार सेवकों पर मुलायम सिंग ने गोली चला दी थी तब भी भारती जनता पार्टी नहीं जीती भारती जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में 14 हवर्ष वनवास काट चुकी हिराम को नहीं छोड़ा बिल्कुल एक निरंकुष शाषन नहीं चाहते हैं इस देश में हम ऐसा शाषन चाहते हैं जिसमें कि सिरफ एक ही वर्ग का चले ऐसा नहीं हो और इस चुनाओ के नतीजे में उसका बहुत बड़ा संतेश है आज की जुल्ट उस उस आग की लप्टों में भी यहां पर जुलसने का अंदेशा है अंत्रप्रदेश में अब मुस्लिम आरक्षन देंगे तो क्या भार्तितर पार्टी कैसे रियक्ट करें गड़बंदन सरकारों ने भी इस देश का बहुत भला किया अच्छे से देश चलाया है लाड़ी मौझूद है और बहुत एहम मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं क्योंकि पिछले हफते जब हम बात कर रहे थे चर्चा कर रहे थे तो वो चर्चा थी कि कितनी सीटे आने वाली है लेकिन अब सीटे भी आ चुकी है, गिंती भी सामने आ चुकी है, लेकिन उसके बाद अब रविवार को जब प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी शपत लेंगे, उसके पहले इन सब के बीच क्या हुआ, लेकिन जानना ये भी ज़रूरी है कि आखर चुनाव में क्या हुआ, चा में इस तरह के नतीजे आए, और क्या परसितियां बनी, जिनको शायद बीजेपी भी नहीं भाब पाई, या जनता उस तरीके से उन चीजों को नहीं ले पाई, और जनता ने वोट नहीं दिया, ये सब को जानने समझने की कोशिश करेंगे, और ये बताने के लिए तमाम ख अजलिल के संपादक जैदीव कार्निक जी भी मौझूद है, आप सबका बहुत स्वागत है, सबसे पहले हर्शवर्दन जी बै आप से इस चर्चा की शुरुआत करूँगा, सर, नतीजे आये, उसके पहले हम चर्चा कर रहे थे, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता, लेकिन अब तो सब कुछ सामने है, रविवार को शपत भी ले लेंगे प्रधान मंत्री नरेनर बोधी, तीसरी बार प्रधान मंत्री पत्की, उनकी तीसरी कसम हो जाएगी, ये नतीजे किस तरीके से अब देखे जाए, अब इनके माइने कैसे समझे जाए, कहां पर क्या हुआ? राउल गांधी भी कह सकते हैं कि 24-99 पर पहुँच गया, कमाल हो गया, 5-37 पर समाजवादी पार्टी भी कह सकती है, शरत पवार भी कह सकते हैं कि हमने अपना बचा लिया देखोई हो गया, शिंदे और उद्धो दोनों खुश हैं, उद्धो कह रहे हैं कि हम सीट पर भले जादा लड़े लेकिन 9-7-7-7 वशिंदे करें कि हम तो कम सीट पर लड़े थे फिर भी 7-7-7 लेकर आएं, तो एक तरह से देश के अलग-अलग हिस्सों में हर कोई खुश है, लेकिन इस चुनाओ को अगर कहें कि इसको समराइज करें, इसका ब्रीफ कहें, सत्ता के साथ च 14-17-19-22 में मिला, और 19-22 में जो उनहीं के लोगों ने जो चेतावनी दी, उसको जो सत्ता का तंतर यूपी में भाजपा का डेवलप हो गया है, उसको स्वीकार न करना, टिकट बहुत खराब मांटना भारती जनता पार्टी की तरफ से, अखलेश यादो चुप चाप, कि नभियान में तो सब जूट बोलते हैं, सब बहुत कुछ बताते हैं, सबसे बड़ा जो रहा, समविधान खतम हो जाएगा, आरक्षन खतम हो जाएगा, हमें ये समझना पड़ेगा, कि इस देश में एक बड़ा वर्ग है, जो बार बार लंबे समय तक अगर जूट भी ब राइबरेली की सीट पर दिनेश प्रताब सिंग को क्यों टिकट दिया जाना चाहिए था, हम लोग पहले भी इसकी बात करते थे, इलाहाबाज जैसी सीट पर आपको कोई अपना नेता नहीं मिला, नीरज कभी नेता रहे ही ने, के शिना जी के सुपुत्र हैं, लेकि नेता तो रहे नहीं, शावस्ती से निपेन मिश्रा के पुत्र साकेत मिश्रा को क्यों टिकट दिया जाना चाहिए था, ये बड़ा सवाल है, और देखें, बड़े सवाल उस पर भी खड़े होंगे, कि जो इस पार्टी के बड़े निता है, क्या वो अपने लोगों को टिकट दे पाए, अगर आखरी समय में अमिट शाह को मीटिंग करकर के धनेंजे सिंग और अगुराज पिताब सिंग को साधना पड़े, वो भी नहीं सदे, तो फिर सवाल तो सब के उपर खड़ा हो, तो भारती जनता पार्टी के लिए कोर्स करेक्शन का, समाजवादी पार्टी के खुश होते हुए, इस फॉर्मूले को कितना आगे ले जाएंगे, कॉंग्रेस पार्टी के लिए, जो वो चाहती थी, बहुचन समाज पार्टी समाप्त हो जाए, मुसल्मान करनाटक से उसको मिलना शुरू हुआ, और देखिए, छोटी बात नहीं होती, करनाटक के समय में उन्होंने PFI के बहन के साथ ने बजरंग दल पर बहन की बात कर दी थी, अब क्या जो राम के नाम पर वोट नहीं पड़ा, उसको इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रही है, वो उल्टा भी पड़ सकता है, क्या, ये कॉंग्रेस को देखना चाहिए, यह मात आप कह रहे है ये तवाम कारण या आप कुछ और आट करेंगे, और खास करके बीजेपी की तो हम बात कर रहे है, थोड़ा विपक्ष पर भी फोकस करें, दोनों की बात कर लें, नहीं कारण तो ये सारे बिल्कुल सही है, और जैसे कि अब इन्होंने बताया, वो सब चर्चा में अब आ पहले से अगर ये चर्चा, फ्रीली चर्चा अलाओड होती तो शायद जहां मैटर करता वहां भी पहुंचती ये बाते हैं, तो पहले तो सब का मूझ इस तरह से सिला हुआ था, उपर से तो कोई बोल नहीं पा रहा था, अब लोग खुल के बोल रहा है, तो उससे तो मैं ये लेकिन एक माइने में बहुत इंटरस्टिंग चुनाओ है, कि जो हारा इस चुनाओ में वो खुशी मना रहा है, जीता जो वो सरकार बना रहा है, खुशी उदर भी है, लेकिन जिस दिन रिजल्ट आउट हुए थे, वो जीता हुआ बिल्कुल हारे हुए की तरह मू कि ये चुनाओ ऐसा है, जो कि अभी तक जो मोदी जी ने दिशा देश को दिखाई थी, क्या उसी रास्ते पर बढ़ेगा या उसमें कुछ कुछ करेक्शन की जरूरत है, तो हमें अब समझ में आ रहा है कि करेक्शन की जरूरत है, उस वक्त इन लोगों ने सुना नहीं, उ जिस तरह सिद्धिया है, उसको लेके बिलकुल साफ मेसेज है कि जो अभी तक की जिशा आपकी, ओवर ओल ठीक है, बट कोर्स करेक्शन की बहुत ज्यादा गुंजाईश है, और दूसरा एक जो absolute power वाली feeling आ गई थी सत्ता पक्ष में, उसको भी इस चुनाओ के नतीजों न बिलकुल विलुप्त हो गया था हमारे सामाजिक और राजनितिक डिसकोर्स से, अब वो चीज वापस आएगी जिसकी हमें खुशी है, समाजी क्या, पार्टी के भीतर के भी अपने हर तबके की लोगों की बात सुनी जानी चाहिए थी, अब जैसा इनों ने बताया कि अपन चेक्सन बैलेंसेज के साथ चलेगी और किसी भी डेमोक्रेसी के लिए ये बहुत जरूरी है कि एक मजबूत लीडर्शिप हो, जरूर हो, लेकिन उस पर चेक्सन बैलेंसेज हो और डिसकाशन एट डायलॉग की गुंजाईश हो, जो शायद अब इस सरकार के दौरान हमें लेकिन बहुत सारे चेक्सन बैलेंसेज करके टिकट बाटे गए थे सब कुछ हुआ और सबी कि मैं बात कर रहा हूं, लेकिन नतीजे जिस तरीके से आए, पूर्णी माजी ने कहा कि एक पक्ष जो हार कर भी खुशी बना रहा था, दूसरा पक्ष वो खुशी उस तरीके ज जाहिर भी नहीं कर पाया, सरकार बले बन रही है, पर इस सितिया कहां फस गई आके? कि दोनों सबी दलों को इस बात की समिक्षा सुरू करनी चाहिए, कि हम क्यों जीते, जब वो ये समिक्षा कर लेंगे कि हम क्यों जीते, तो मुझे लगता है हार का कारण जानना आसान होगा, जो 2024 का नतीजा है आदर्ची, उसको समझे कि समाजिक न्याय के नाम पर राजनी कि दलों ने उस लावार्थी वर्ग को लालची वर्ग बनाने का प्रयास किया और उसी का नतीजा है, जो 2024, अब आप इसको कहां रोकेंगे, दूसरी बात जो महत्पून हो ये है कि इस देश में वन टाइम योजना लावकारी नहीं है, ये साबित हो गया, आपने प्रदान कि योजना से बिजली मिली, नल जली योजना से नल मिल गया, तो उनको ये लगा कि अब इस से हमें कुछ नहीं मिलेगा, इस दिए हम उस दल के साथ जाएं, जो हमें एक लाग रुपए देगा, तो बोट क्या है, कि 2014, 2019 और 2024, इन तीनों को देखे, 14 में ब्रस्टाचार एक बड़ा मुद्दा था, और 2024 में संबिधान और रारक्षन एक बड़ा मुद्दा बन गया, भारती जनता पार्टी की हार का जो मैं कारण समझता हूं, खासकर उत्तर प्रदेश में, वो धर्मबाद और राष्टबाद के नाम पर जो नहीं ने जातियों गोलवंदी की थी, वो 2024 के चुनाओं में बिखर गई और उसी का नतीजा जो 60 से 35 पे आ गए, बाकी हर राज के चुनाओं नतीजा अलग है, मद्रदेश में 29 सीट जीते हैं, तो क्यों जीते, क्या वहां का मुखमंत्री चमतकारी था, इस बज़े से जीते, नहीं, कारण वो नहीं है, मद्रद गवालियर और सतना, दो सीटे और थी, मंदला और जाबुआ, तो यदि टिकट बितरन की बात की जाए, तो सतना में बिधान सभा चुनाओं हारने वाले गणे शिंग को टिकट को टिकट क्यों दी गई, मुराइना में दो लोग लड़े, दोनों पूर बिधायक हैं सबसे लड़े सबाल यह नहीं कि टिकेट किसको दी गई सबसे मूल बात यह है कि सभी दलों को इस बात की समिच्छा करना चाहिए कि हम क्यों जीते तुह हार कारण पता कर ले लिए मुझे लगता है कि यह लावार्थी वर्ग को लालची वर्ग में बनाकर उसको लाव ले लि अंडरलाइन किया जाना चाहिए थोड़ा बोल्ड में इसकी बात होनी चाहिए लेकिन एक बार मैं चाह रहा हूं कि आप सब की राय में जंदी से ले लूगे नतीजों के उपर विलाल साब आप इसमें को जोड़ेंगे क्योंकि बड़ा हम हो जाता है जिस तरीके से सरक्षन के दो जरूरत है लेकिन भारती जनता पार्टी उत्तर भारत में जो अपेक्षा किये वीती खासतार से उत्तर परदेश से वो उसकी पूरी तरहां काम्याब होती नजर नहीं आई लेकिन भारती जनता पार्टी को दक्षिन ससाहरा मिला जहां पर लोग उमीद भी कर रहे थे वही उत्तर प्रदेश के अंदर जो समाजिक नियाय की बात है समिधान की बात है बेरोजगारी की बात है या महंगाई की बात है या समाजिक संघर्श की बात है इन सब का गुणात्मक परभाव मल्टिपल इफेक्ट हमको देखने को यह मिला वही इस गुणात्मक परभाव का जो इफेक्ट जमीन धरातल पर आ रहा था उस उस गुणात्मक परभाव ने polarization को भी रोका जो polarization एक करने के कोशिच की जा रही थी एक strategy के माध्यम जो जबान बोली जा रही थी उस उस factor में भी समाज का एक बड़ा वर्ग जो वंचित वर्ग है पिछड़ा वर्ग है या जो जो गरीव वर्ग है वो नहीं फसा कि उसने अपनी जरूरतों को प्रातमिक्त दी और उसके चलते उसने अपनी आँख अरजुन मचली की आँख पर रखी और उसको ये ऐसास था कि अगर परिवर्तन अगर इस समय हम नहीं करेंगे तो सत्ता पक्ष जो जिस तरह से हमें हमेशा जहासों में फसाता आया है उस बार हम फिर पूरी तरह फस जाएंगे तो उसमें अपने मुद्दों पर फोकस होके वोट किया वही मैं यह कहना चाहूंगा कि इस पुछले पांच साल के अंदर जो एक एडी का फैक्टर था जो सत्ता पक्ष की शक्ति शाली होने के कारण बहुत सारी सरकारे आउट आउट आउब बॉक्स जाके सोचती है और जिस करता है इस इस मौझूदा सरकार में उसके आकार में भी कोई तब्दीली होती नजर आए यह मैं इस ट्रिगर पाइंट मानता हूं क्योंकि जो चेत्री दल है वह अपने राजनीतिक भविश्य के लिए क्या सरोकारिक रूप से काम कर सकते हैं यह हमें देखने वाली बात है हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए जब नितीज बाबू इंडिया गडबंधन का सवरू बना रहे थे तो उनके कहने पर ही केजरिवाल आये थे तो केजरिवाल या हेमन सोरेंज जो एडी का शिकार है क्या अब ऐसी परस्थितियों में जो छेत्री दल है जो इसका शिकार वो इस कानून में कोई परिवर्तन की मांग करते हैं ये ट्रिगर पाइंट हो सकता है इस पर नज़र रखना होगा ये एहम बात आप उठा रहे हैं ट्रिगर पाइंट हो सकता है अधेशर पिछली चर्चा में जब हम कर रहे थे तो आपने बहुत सारी बाते कही थे और ये थे तो सबके लिए संतोष के और सबके लिए सुखी और अंदर से राहत महसूस करने का आधार दे दिया है बद्धाताों ने अब सरात तवार जी भी है कि भाईया हमको तो अब मिल गया के बल दो पार्टी जिनमें से एक का इनोंने नाम लिया आपका लेकिन रास्ट्री जनता दलका नहीं लिया यह दो पार्टी के लिए बिपक्ष में जो है यह चुना और निश्चित रूप से मतलब इससे बड़ा सन्निपात उनके लिए नहीं होगा कि इतने दूस परचार औ बावजूद इधर दिल्ली में पंजाब में उनको सफलता नहीं मिली उनको बिहार में सफलता नहीं मिली तो यह इसका एक बड़ा पक्ष है कि इसमें सब अपनी अके और यह जो बता रहा है कि आने वाले समय में अभी यह सरकार बन रही है तो सरकार को केंद्रित करके देंगे जो अभी एक ओर दिखाई दे रहेंगा दूसरे इस पर टिपन ये है कि चुनाओं प्रणाम के दो दीनों तक जो चार और पांच को वाता वरंथा ऐसा महाल बनाया गया था जैसे विपक्ष जीत चुका हो और सत्ता पक्ष हार चुका आप देखेंगे कि पिछले ती अपने को सरकार से अलग कर लिया है वाता वर हुआ तो ये इस चुनाओं प्रणाम पर एक बहुत बढरी टिपनी है और इसको भी केंदर बना के देखना पड़ेगा यह जो मूल बात आ रही है ति भारतिये चुनाओं भारतिये जनतापार्टि हैं कि भारतिये जनतापार् हाथ है क्योंकि अगर आपकी सीटे पिछले चुनाव से अगर 63 घट रही है और दो उप चुनाव उत्तर प्रदेश का मिला लिजे तो 65 सीटे घट रही है उत्तर प्रदेश जैसे राज्ज में इतना बड़ा धक्का मिला है कि आप दूसरे नंबर की पार्टी हो जा रहे हैं मंगाल जहां से बेहतर की उमीद थी वहां बेहतर ही नहीं होती है महारास्ट में धक्का लग रहा है राजस्थान में जो उमीद के अनुरूप परिणाम नहीं है तो यह थोड़े गंभीर टिपनी और गंभीर विशलेशन के आवसकता महसूस करती है देखिए कहीं अगर को रथक अनेक बार मन महसूस कर करते हैं कि चलो कर देते हैं कहीं वो नहीं करते हैं कहीं उदासीन हो जाते हैं कहीं बिरोध करते हैं तो इसलिए परिणाम आपको मिस्री दिखाई देगा जहां तक गुजरात और मध्रदेश का सवाल है डेश में kuणete कम बोटिंग हुई बने 70% कांग्रेस जीले-जीले में जब समाहित हो गई है पार्टी में तो वहाँ बोट कम भी हो जाएंगे तो परिणाम हो जाएंगे तो एक बड़ा कारण इसको यह देखी इसका यह मतलम नहीं है कि वहाँ वो कारण बिद्यमान नहीं थे देखें इस समय भारत जो है जो इतना बदला हुआ भारत था हिंदुत्य के आधार पर हिंदुत्य आधारी तरास्ट्रिय चेतना के आधार पर देश उठके खरा हो रहा था अजुद्या में मैं स्वैम था गाउं गाउं से लोग अपने आ रहे थे वहाँ पूरे देश में 10 लाक हरती सज्जार कारकरम हुए थे छे लाक चपन हज्जार अस्थानों पर उत्सों मने थे विरोधी कहने लगे थे कि तो अघोसित हिंदु रास्थ हो गया हुआ है वो महावल अगर कायम नहीं रहा तो इसका कारण सामाने नहीं हो सकता है कि लोगों ने आके तो वहां उ दार कायम करने में कहां पीछे रह जाएगा यह बहुत बढ़ा है क्योंकि विपक्ष ने आगे चलके उसको उतना वरा मुद्दा नहीं बनाया और मैं फिर कह रहा हूं कि अगर आप फरवरी से ले करके आगे के डिवेट को देखेंगे तो आपको राम जन्मुमी दिखाई नहीं परेगा बीच में दिखाई दे रहा था सारे डिवेट इधर से उधर हो गए हैं तो मन में वो वो अस्मिर्तियां भी नहीं रहती है मैं बार यह जो बीजेपी का इस समय है कि एक छोटी छोटी उम्मिद्वारों का चयन गलत कैसे होता है अगर उम्मिद्वार चयन कर नहीं है तो उनके नाम पर वोट कैसे मिलेगा कारकरता कैसे काम करेंगे तो सवाल है सर यही तो हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं पूर्णी वाज मैं आऊंगा जल्दी से करना चाहती हूं राम मंदिर जहां जिस स्टेट में बना जिस जगह बना वहां से बीजेपी का हार जाना उसी प्रदेश में नंबर दो वह भी बहुत पीछे आ जाना यह सारा नेरेटिव राम मंदिर के अराउंड जो बुना गया था बीजेपी को यह समझने की जरूरत है कि सिर्फ वह नेरेटिव उनको वोट नहीं दिला सकता है यह कम सब्सक्राइब समझ में आगए आगए आगो शांतुरी में रहा है वह इसी लिए वोट का जर्या नहीं सकता जब चुनाओं में बीजेपी ने उसको उस डंग से मुद्दा बनाया नहीं नहीं अपने तो रोक दिया है इसलिए मैं रोक गया था आगे आएंगे तो पता हूँगा लेकि ऐसा है कि नेरेटिव जो है जो जो बीजेपी के पास इस समय क्या था राम जन्भुमी को केंद्र बना के बाकी नेरेटिव चारो और खड़ा करना था आपने इतना परिश्रम किया था उसके बाद उसके परिणाम का पता चलता लेकिन अगर आप ऐसे स्थिती पैदा हो गई कि UPA के विरूद एक वाइट पेपर आया संसद में उस वाइट पेपर में पहले उम्मीद थी कि उसमें कुछ भी स्पोटक चीजे होंगी और मोदी जी ने स्वयम घोसना किया था वो वाइट पर को ब्यूरो करेट्स ने उसक इतने भी नारे आये वह पांदे साथ दिन से चल नहीं पा रहे थे मोदी का परिवार जो हो चल ते सब क्यों हो रहा था यह चीजां समझने की जरूरत है बाकि उनका तो पर आएंगे सब जल्दी से प्रतिक्राइं ले लूँ क्योंकि नतीजे जो है ना वह बहुत बड़े है और उनके मैसेज भी उतरहीं बड़े है शांतरों जी देखिए बाचपक जी चाहिए बड़ी होती है आप छोटी है मैं पहले से कहता आ रहा हूं कि यह बहुत ऑड्स के अगेस्ट में भारत में केवल ऐसा पहली बार पहला पहला दूसरी बार हो रहा है कि कोई लगातार टीसरी बार प्रदान incarnate बनना है चाहिए चाहीं फैटि ओने ब्लेर ना प्री इसके बाद झाव में ऑचलाई उसके बाद जे सुनाव के चमना वहारे करोणा यो यह भी विश्ञवन द hè उसके बाद जंसके बन चाहीं और तो इसलिए इस जीद को उन ओड्स के सगंस्टन म भी आके देखना चाहिए दूसरी बात इस चुनाव को आप किसी भी एक कॉमन थेओरी से नहीं नाप सकते कोई इंडिया की कॉमन स्टोरी नहीं अगर आप पांच स्टेट हटा दें उत्तरप्रदेश वेस्ट बंगॉल राजस्थान हर्याना और महराज़ता इनको अटा दें सेलेक्षन की स्टेट की टीम अगर मुख्यमंत्री तो मुख्यमंत्री प्रदेश द्वर संगटन मंत्री एक पैनल लेके जाते हैं तीन का पैनल होता है राज़्य टीम सर्वे करके रखती है मैच करती है पॉलिटिकल इंटलिजिएक दूसरी परटी ने क्या टिकट दिए विरोध है और टिकट देती है तो उत्ता प्रदेश में भी वैसे ही टिकट बटा नरेद मुदी तो बेकार केंड़िट नहीं थे तो उनका वोट 63 परसंट से 54 परसंट क्यों हो गया रवी किशंद तो पुरे कांड़िट नहीं तो गोरखपूर की सीड़ ते उनका उनका बाच्पा उसको भाब क्यों नहीं पाई बाच्पा का आईटी साल उसको कॉंटर क्यों नहीं कर पाया जब वो गश्केर कर तो सो रहा था उसने क्यों नहीं जा के और आज भी जाके वहां पर इसका विरोथ। पाए मेरे खाल से जो फेक कैम्पेंग चला है बलकि यूट्यूब में कम से कम सतरा एंप्लॉई इस पर जान चल रही कैसे उन्होंने शैड़ो बैन करा कम से कम 90 से ज्यादा पदरगारों के यूट्यूब यूट्यूब चैनल्स को बड़े बड़े यूट्यूब चैनल से जाके कहा है तो यह जो प्रणाली जिसमें भाच्पा बहुत आगे हुआ करती थी उसमें भाच्पा पीछे क्यों गई मुझे लगता है उत्तरप्रदेश में नरेद मुदी योगी इतनात काशी और एध्या इसके चेकर में जो अगया और बहुत के कारताओं कि मीटिंग है तो पचास नहों को बुलाए गया तो बीसी को लोग है तो जीता करते थे वोट को लाया करते थे अपने वोट मद्दाता को तो लाया करते थे वो मेरे काल से अपनी बड़ी ब्रैंड और नरेटिव के आगे उसको थोड़े शितल हो गए और वहां पर बात फसकी विनोट सर बड़ा है मैं समझना क्योंकि सब की अपने अपनी राय है अब एक पूरी वर्टजाइ विव देखें तो बड़ा कई सारे कारण दिखाए ते लेकिन चूक तो सबसे हुई ना कई ना कई कुछ जो एक दावा कर रहे थे जो दूसरा दावा कर रहे थे नतीजे तो सब की कानी बता रहे हैं ठीक है सब को खुश दरूर कर दिया नहीं कि चुनाओ और अब जैसे और अपने अपनी दरस्ती से विसलेशन होता है अब जिसे अभी शांतुल भाई ने काया कि जिन जो फेक कंपेंड चलाया गया और जिस स्ट्रेजिय में बीजे पर लेका आगे रहती ती याने इमान लिया उनों कि बीजे भी कंपेंड चला थी लेकिन इस बार नह केस रेगा ता टूरूल ने कि कर दो चले एक है अगी बड़ाइव ट्रफ खर आख ज़िया पार्ट्रव लिए घर जड़ा और रिगए जब जड़ा के ऑधा ज़िग्गेशन हो टो फेक वीडियो तो फेस बार्टी पीन तो उंप कारिए इस डावग चलेश्वा अधिया कि एक बड़ी दिल्चस्पी काहनी है जब जब भारते इंता पार्टी ने कुछ बड़ा किया है जब राम मंदिर का अंदूरान बिलकुर अडवानी जी पीक प्रथा यात्रा दुबादरी लिए है नाइटी नाइटीन के चुनाव अचिट्या में भारते इंता पार्टी आर कि उसके बाद जब राम मंदिर के प्रण पर रिष्ठा हुई 22 जनवरी को 2024 को तो फिर जो है जाकर चुनाव भारते तो कुछ राम जी की कुछ ऐसी माया है कि शायद उनको लगता है कि जादा हमारे नाम का इस्तेमाल चुनाव मत करिए हमने काम करते हैं लेकिन बहुत ज़ दुब के तो मुदा सकता है उसके बावजूत कुकि राम मंदिर का जोता है उसका एक समय भग जूवार बातिट बाहुत प्रणाव जाती है संस्ट जाती है तो रही घ्यास कर एक जिते तो यह इसको उसा नहीं पाद तो यह इस अपड़ेगा बाकि जी तो यह तो यह तो धेखना पर देखा हमने विश्वनात का जो तो देखा लेकर लेकर हम नहीं तो लोग उजाले गए अपने उसको उसके नहीं नहीं उजए डिपोर्टिंग्ग कि ना हम लोगों ने देखा तो वो भी तो कई कारण है और बाकी फिर अखले जाद उन्हें सेलक्षन अच्छे किये उन्होंने क्या किया यह महारास्ट पर क्या हुआ और ऐसा भी नहीं उडिसा में भार्तिनिद्र पार्टी को बहुत जबतल सब्सक्रता मिली सरकार भी बन ल अब आने वारे समय में अगनी परिक्षा है दो लोगों एक प्रधानमंत्री नरेंद मोदी की क्योंकि उन्होंने अभी तर्व गड़बंधन सरकार नहीं चलाई गुज्ञात में भी एप्सुलूट मिजर्टी की सरकार चलाई और पिछले तस साल से अप्सुलूट मिजर् चलाने की अगनी परिक्षा रहुल गांदी और कॉंग्रेस की दोनों को अगनी परिक्षा देनी और जनता ने इन दोनों को इस तरह का मेंडेट दिया है अब आप एक अच्छी उदार एक कोहसिव एक इंट्रूसिव गर्मेंट चलाईए यह बड़ा है मैं जैदीब सार आ बाद भी वो नतीज़े नहीं है देखिया दर्स यह चुनाव सभी ने माना है और कहा है और लगातार लिखा भी यह सारे विश्लेशन को ने कि कई माईनों में महत्पूर्ण थे और खबरों के खिलाडी पर आज हमारे पास एक बहुत बड़ा पैनल मौजूद है वो भी यह दर्शाता है कि क्यों हम उसका उतनी गहराई से विश्लेशन करना चाहते हैं और शायदी कहीं किसी सत्ता में आई सरकार को भी हरावा मानकर उसका इस तरीके से विश्लेशन हुआ ह इसके भी कम ही उधारन मिलते हैं उसका कारण यह है जो हमने पिछली बार एक पंक्ती कही थी और जो बाद में हमारी खबरों में लिखी गई इसी खबरों के खिलाडी से उपजिवी पंक्ती थी कि अगर मेरिट में आने वाला च्छात्र दूती इश्रणी से उत्तिरन होग कि हमने सारे जो बुद्ध्य भी हम चर्चा कर रहे हैं उन पर बहुत विस्तार से चर्चा हुई पुर्णी माजी कह रही थी कि इस पर खुलकर चर्चा है क्यों पुर्णी माजी इसी मंच पर खबरों खिलाले में पूरे चुनाओ के दौरान आप मोजूद रही और हर बार अपने विस्तार से अपनी बात रखे और जो पार्टी में तो कह रहा हूँ कि हम अपने मंच की बात हमने अपने मंच पर कोशिश की की सारे मुद्ध्य आए और उसको कुछ लोगों ने जिस और इशारा किया था वह इशारा सज भी हुआ 2019 में ब्रैंड मोदी उतना बड़ा नहीं था जितना बड़ा उसको प्रचा क्योंकि कई कैंडिडेट्स ऐसे उस वक्त जीत गए जिनकी जीत की उम्मीद ही नहीं थे लेकिन लोग मोदी जी को जीताना था था और उसकी आड़ में लोग चार-चार पांच पांच लाग चैचे लाग वोटों के अंतर से जीत गए उसी ब्रैंड मोदी का एक लिपनस टेस्ट विधानसभा चुनाओं में पांच राजियों के वा मंद्रदेश राइस्थान चेति लाग और तब भी जब ब्रैंड मोदी के नाम पर विधानसभा के चुनाओं जीत लिए गए तो यह मान लिया गया कि अब यही ब्रैंड 2024 में भी उतना ही बड़ा होकर उतना ही व्यापक प्रभाव डालेगा और उसके साथ साथ राम मंदिर और 370 के मुद्दे भी इतने बड़े हो जाएंगे कि और किसी चीज की इसलिए जो बहुत सारे गहरे विशलेशन हुए टिकेट वितरन के जिसको लेकर हर्षवरदन जी की अपनी राय थी और राकेश जी का अपना विव था उसको लेकर सबसे बड़ी बात है कि जब आपको लगने लगता है कि देसे 2019 में उम्मीदवार गॉन हो गये थे और एक प्रधानमंत्री पर चुना जाना बहुत बड़ा हो गया था वैसा होता था हम इस विशलेशन को अलग दिशा में ले जा रहे हैं केंडिडेट बिल्कुल गौन हुए थे 2000 में और हमने सब ने देखा है ऐसे ऐसे लोग चुनाव जीत गए जो शायद पारशत की चुनाव में खड़े हो जाए तो जमारत जब तो जाए उसे बहुत सारे उधारन लेकिन वह अचानक से प्र मंदिर के दारा थी वो सारे चातों के भीतर ये सब अपने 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 चुनाव लेकिन ऐसा नहीं था तो अंदर की खदबदाट उपर तक नहीं पहुंचना ये बहुत बड़ा कारण रहा वहीं दूसरी और हमें ये भी बात करनी चाहिए थी कि जो शुर दूबात से ही पीछे अटें तो उसके पीछे जो कमिया है उनका विचलेशन करना चाहिए राजनीती और सत्ता को लेकर चुकि समय हो गया दो बाते हमेशा से महत्पून रही है और वही ख़बरों के खिराली के मंच से हम दोहराना भी चाहेंगे कि पावर कर अप्स पावर करप से एशलूटली तो हमने देखा कि अगर सत्ता का मध हो और उसमें कुछ चीजें दिखाई नहीं देती तो इस चश्मे को उतारने के लिए जंता का वोट काम करता है हर स्तर पर अलग मुद्धे हो सकते हर सीट का अलग समीकरण हो सकता है इन समीकरणों को एक का नाम नहीं है वो एक फिनोमेना है और कोई भी पावर में अगर आएगा तो शने शने कॉंग्रेस हो जाएगा तो जब भी तबदीरी उस तरफ जाती है जब आप पावर में आने के बाद अपने आदर्शों और सिद्धानतों को भूलने लगते हैं तो अपने जो संग औ आध्यम से आप खड़े हुए हैं उनको भूलने लगते हैं उसकी परणीती का सबक है हर्शवरदन जी कहते हैं सबके लिए खुशी है कुछ पार्टियों के लिए सबक है हम उम्मीद करते हैं कि खुशी और सबक मिलाकर भारत का लोगतंतर कुल मिलाकर मजबूत ही होगा ल लगातार लोगों के मन में बहुत सवाल थे सबके अपने अपनी राय है और इसलिए सबकी हमने पूरी बाते सुनी है ताकि आप इस विशे को बहुत अच्छे से समझ सके और जो भी शंका है आपके मन में है जो अलग-अलग बाते चल रहे हैं उनकी हिसाब से आप इनकी ब दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें